Hello everyone, welcome to Sumedh tutorial. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से अपने पढ़ाई को डेली बेसिस पे कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको क्या होती है, टेंशन हो रही है कि मैं अपने पढ़ाई को कै-, किस तरीके से कर पाऊँ, मैं अपने स्टडी को कैसे करूँ। एंड बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्हें ये प्रॉब्लम होती है, वो डिप्रेस हो रहे हैं, कहीं ना कहीं उन्हें टेंशन हो रही है, फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं पढ़ाई को लेके कि मैं किस तरीके से पढ़ाई करूँ कि मेरी स्टडी जो है वो अच्छे तरीके से हो पाए। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि अपने पढ़ाई को कंटिन्यू करते हैं, डेली बेसिस पे करते हैं। एंड कुछ सारे स्टूडेंट हैं जिन्हें डिप्रेशन होती है, वो सोचते तो हैं कि मैं इस तरीके से अपने पढ़ाई को करूं, मैं इस तरीके से अपने, आ, अपने जो मेरी, मेरी जो चैप्टर है मैं उसे कंप्लीट करूं, तो वो बस सोचते हैं बट कर नहीं पाते हैं। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपकी जो भी डाउट है एंड आपकी जो भी टेंशन, जो भी परेशानी है, वो सारी टेंशन क्लियर हो जाएगी। एंड आपको क्या करना है, सही तरीके से अपने आप को, आ, अपने आप पे वर्क करना होगा। ओके, तो आपको करना क्या है, तो सबसे पहले तो आप अगर सोचते हो और, और इस चीज़ को आप कर नहीं पाते हो कि मैं अपने स्टडी को कैसे करूँ, सिर्फ सोच के ही रह जाते हो। एंड आपने सोचा कि मैं आज इतना पढ़ लूँगा, आज छः घंटा पढ़ूँगा, दस घंटा पढ़ूँगा, पर आप पढ़ नहीं पाते हो, एक घंटा भी आप सही तरीके से अपने स्टडी को नहीं दे पाते हो। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आज के डेट में डिस्ट्रैक्शन की चीज़ है मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन। तो आपको ये डिस्ट्रैक्शन की जो चीज़ है इसे दूर करनी होगी। तो मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि आपको स्मार्टफोन को अपने आप से दूर कर देना है, उसे यूज नहीं करना है। अगर आप अपने स्मार्टफोन को सही तरीके से यूज़ नहीं करते हैं तो देखिए, हर चीज़ को यूज़ करने का एक सही तरीका होता है। अगर आप अपने स्मार्टफोन को सही तरीके से यूज नहीं करते हैं, मतलब कि मिस यूज़ करने का मतलब ये हुआ कि, अ, सबसे पहले डिस्ट्रैक्शन की चीज़ जो है मोबाइल में व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, तो ये डिस्ट्रैक्शन है आपके लिए। तो आपको क्या करना है, इन सबसे थोड़ी दूरी बनानी है। ये नहीं है कि आपको छोड़ देना है, आपको इसको यूज नहीं करना है, इनसे थोड़ी दूरी बनानी होगी। एंड आपको क्या करना है, जब आप पढ़ाई करते हो, जब आप अपने स्टडी को करते हो, तो आपको क्या करना होगा, अपने जो भी आपकी जो मोबाइल है उसे अपने आप से थोड़ा दूर रखना होगा, उसे साइलेंट मोड पे करके रख देना है। एंड आपकी नज़र भी उस मोबाइल पे नहीं पड़नी चाहिए अगर आप बुक से पढ़ते हो तो। बट आप अगर आप ऑनलाइन कोचिंग में पढ़ते हो या फिर आप किसी वीडियो लेक्चर के थ्रू पढ़ते हो, तो फिर आपको क्या करना है, तो सिर्फ, आ, सिर्फ और सिर्फ अपने वीडियो पे आपको कंसंट्रेट होने की ज़रूरत है। अदर मैसेज या फिर नोटिफिकेशन पर कंसंट्रेट मत होइए, क्योंकि वो डिस्ट्रैक्ट आपको कर देगा। तो आपको करना है बस अपने पढ़ाई पे फोकस। अगर वाकई में आप चाहते हो कि अपने स्टडी को सही तरीके से करना, तो आपको इस डिस्ट्रैक्शन की जो चीज़ है उसे थोड़ी दूरी बनानी होगी, है, है ना। तो आपको बस क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इससे दूरी बनानी है, ये नहीं है कि आपको यूज ही नहीं करना है। तो आपको साइलेंट मोड पे मोबाइल रखना है। अगर आप जब वीडियो लेक्चर से पढ़ते हो तो आप उस टाइम में वीडियो लेक्चर से पढ़ो एंड पूरे कंसंट्रेट होकर पढ़ो, तो आपको वो चीज़ें अच्छे से समझ में भी आएगी। एंड आप उसकी शॉर्ट नोट्स बनाओ, जैसे भी बनाओ, जो भी शॉर्ट नोट्स पढ़ते हो, जो भी करते हो, सब बनाओ। एंड आप जब पढ़ लेते हो, वीडियो से पढ़ लेते हो, तो फिर उसके बाद आप उसे प्रैक्टिस करो, थोड़ी देर बाद ही आप उस चीज़ को प्रैक्टिस करो। ओके गाइस, तो और आपको ये भी प्रॉब्लम होती होगी कि आपने सोचा कि आज मैं दस घंटा पढ़ूंगा, आज मैं छः घंटा पढ़ूंगा, तो आप नहीं पढ़ पाते हो, ये भी सोच के। एंड बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो जैसा सोचते हैं वैसा ही करते हैं। उसने कल रात में ही वो प्लानिंग कर ली होती है, जैसे वो एक दिन पहले वाले नाइट में अपनी प्लानिंग कर ली होती है कि उसे नेक्स्ट डे करना क्या है। तो टॉपर लोग ऐसा ही करते हैं, वो अपनी क्या करते हैं, नेक्स्ट डे की प्लानिंग पहले ही कर लेते हैं, रात में ही कर लेते हैं प्लानिंग। तो आपको भी उसी तरीके से करना होगा। अपने रात में क्या करना है, जो पहले की जो कल की जो रात हुई जैसे, तो आपको क्या करना है उस नेक्स्ट डे के लिए अपनी जो भी प्लानिंग है, जो भी अपनी आपको नेक्स्ट डे स्टडी करनी है, उस सारी आप उसकी रूटीन बनाओ, टाइम के साथ रूटीन बनाओ कि आपको क्या क्या करना है और कितनी आवर अपनी स्टडी करनी है एंड कितनी देर आपको मोबाइल यूज़ करना है एंड कितनी देर आपको मोबाइल में क्या चलाना है, आपको कितना देर वीडियो देखना है, क्या करना है, आप सब एक दिन पहले ही अपनी रूटीन बनाओ। आपको एक ही दिन पूरी दिन की पूरी डे की रूटीन बना के बना के रख देने की ज़रूरत नहीं है। आपको डेली की रूटीन बनानी होगी, आपको रात में रूटीन आपको बनानी है और आपने दिन भर जितना कुछ भी किया आपको सब रात में रिकॉल करना है कि आपने क्या किया और क्या नहीं किया। इससे क्या होगी, आप जो भी चाहोगे फिर आप वो चीज़ कर पाओगे। तो टॉपर्स लोग यही करते हैं, तो आप भी इस चीज़ को फॉलो करिए। एंड ये नहीं है कि टॉपर्स लोग एंजॉय नहीं करते हैं, घूमते नहीं हैं, या फिर वो मोबाइल यूज़ नहीं करते हैं, इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करते, फेसबुक, ट्विटर, ये सारी चीज़ें यूज़ नहीं करते हैं, तो वो भी ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। बट उसका एक प्रॉपर तरीका होता है, आपको थोड़ी दूरी बनानी होगी, आपको एक सही टाइम में उसका यूज़ करना होगा एंड अपने पढ़ाई की भी टाइम जो बनानी है तो उस टाइम सिर्फ आपको पढ़ाई करनी होगी। एंड यकीन मानिएगा इस अगर आप इसे कुछ दिन भी कर, कुछ दिन ही करते हो तो आपकी ये आदत बन जाएगी। अगर आप चाहोगे भी कि आप नहीं पढ़ो तो भी आप पढ़ोगे। तो आपको क्या करना है, अपने इस चीज़ को डेली बेसिस पे करनी है एंड इस चीज़ को आप प्रैक्टिस करो। एंड आपकी जो बायो है, बायो जो भी आपकी जो सब्जेक्ट है, तो मेनली आप मेरी बायो की लेक्चर, अगर आप बायो के स्टूडेंट हो तो मेरी बायो की लेक्चर आती है इस चैनल पे, तो आप वहाँ से भी देख सकते हो। तो गाइस आपको इस तरीके से आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हो एंड आप भी टॉपर बन सकते हो। तो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.